हर्याणा राज्य महिला आयोग की चेरपसन रेडू भाटिया जेल का निरिक्षड करने पहुंची इस गौरान मीडिया से मुखातिब होते हुए उन्होंने कहा कि 6 सालों में दूसी बार करनाल मैं जेल का निरिक्षड करने आई हूँ हम पहले जेल में बंग महिलाओं से बात्ची करके खें लेकिन अब हमने एक नई पहल शुरू की है अब महिलाओं के साथ साथ जेल में बंग पुरिशों से बात करेंगे आज करनाल की जेल विजिट मेरी इन 6 वर्षों में दूसरी बार है जब मैं में में थी तब आज अज का करनाल का हमने थोड़ा सा थीम चेंज किया है हम लोग लगभग पूरे हर्याना में केवल महिलाओं से मिलकर आ जाते थे उनकी समस्य हैं सॉल्फ करना पूछना वो सारा करके आते थे परन्तु पिछले कुछ दिन पहले मैंने जब पूरा सर्वे किया और निचोड निकाला कि जिन महिलाओं के साथ पुर्ष भी बंद है उनी जेलों में उनकी मेंटालिटी का कारण क्या है वो क्यों महिलाओं की हत्या करते हैं पत्नी की हत्या क्यों करते हैं रेप क्यों करते हैं 18 से 21 वर्ष के कुछ बच्चे यहां बंद हैं मैं आज उनसे मिलूंगी और उनकी मानसिकता जानूंगी कि वो स्टूडिंट लाइफ के बच्चे हैं उन्होंने रेप क्यों किये उन् अपराद का रास्ता क्यों चुना चिटा और ये जो अफीम चरस का रास्ता क्यों चुना क्योंकि मैं एक Master's in Criminal Psychology हूँ तो आज मेरी इस तरह की सोच का विशे है बजुर्ग जो यहाँ पर 60 से 80 के बीच में हैं उन्होंने अपराद क्यों किया क्योंकि ये एक ऐसी एज होती है जिसमें आप भगवान की तरफ टर्न होते हैं परिवार की तरफ टर्न होते हैं या सामुहिक बलतकार किया या गंदी दृष्टी रखी महिलाओं के साथ जिस वज़े से वो बंद है। तो ये साइकॉलजी जानने के लिए आज मैं चार भागों में जेल के लोगों के मिलेंगी महिलाओं को, अठारा से एक्किस के बच्चों को, युवाओं को जो पैतिस चालिस वर्ष की आयू के हैं और फिर उसके बाद फिफ्टी फाइव से लेकर लास्ट एज जितनी भी हाइस एज तक के लोग हैं। तो चार कैटेगरीज में आज मिलने का प्रयास है। कुछ महिलाओं जो जेल में बंद हैं, उनके बच्चे भी उनके साथ रहते हैं, उनकी पढ़ाई सुचारू रूप से चल सके। उसके लिए आप लोग क्या प्रयास हैं। बीच में हमारा रौतक जेल का विजिट था, वहाँ पर भी महिलाएं थी, दो बच्चे थे, इसी प्रकार गुरुग्राम जेल में, इसी प्रकार फरीदाबाद की जेल में, तो वहाँ के जितने भी सुप्रिडेंट होते हैं, या जो भी इन चार्ज, इवन डीजी जेल से म पर एक बार बात हुई इस विशे पर, कि इन बच्चों को हम इस माहौल से दूर करें, क्योंकि उनको बड़े होकर ये ना पता लगे, जैसे हम लोग अपना बच्चपन याद करते हैं, कि हम बच्चपन में वहाँ रहते थे, हम बच्चपन के नानी के गए थे, उन इसको वाश आउट करने के लिए उनकी शिक्षा और उनकी देख बाल का जल्द हम ध्यान कर पाएं, परंतु कानून व्यवस्था कुछ ऐसी है, कि एक सर्टन एज तक आपको बच्चा मा के पास रखना होता है, उसके बाद हमने उनकी शिक्षा उनकी आगे बढ़ने का झाल कर दो